C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो।
सबक पाँच, सफ़ा नंबर उनतीस। वक्त की कद्र। एक चींटी और झींगर में गहरी दोस्ती थी। दोनों एक दूसरे के पड़ोसी थे। गर्मी का मौसम आते ही चींटी ने इधर-उधर से अनाज इकट्ठा करना शुरू कर दिया। इस तरह उसने गेहूँ और बाजरे के दाने अपने बिल में जमा कर लिए। मगर झींगर तो अक्सर सोता ही रहता। सुबह और शाम वो झाड़ियों और क्यारियों में इधर-उधर फिरता रहता था। उसे अनाज की जरा भी फ़िक्र नहीं थी। कुछ ही दिनों में बरसात का मौसम शुरू हो गया। चारों जानिब पानी ही पानी नज़र आने लगा।
इस सफ़े के निचले हिस्से में एक चींटी और एक झींगर दिखाया गया है।
सफ़ा नंबर तीस। चींटी आराम से घर में बैठी बेफिक्री के साथ अनाज खा रही थी। उधर झींगर के पास खुराक ना होने की वजह से भूखों मरने की नौबत आ गई। झींगर की ये हालत देखकर चींटी को उस पर रहम आ गया। उसने झींगर को अपने अनाज में से कुछ दाने दिए। झींगर ने उन दानों को खाकर सुख का सांस लिया। उसने चींटी से कहा, बहन, तुम बहुत समझदार हो। तुमने ठीक वक्त पर अनाज इकट्ठा करके इस बरसात में आराम उठाया और मेरी जान भी बचा ली। आज से मैं भी सब काम वक्त पर किया करूँगा।
इस सफ़े पर तीन तसावीर हैं। पहली तस्वीर में चींटी अपने घर में बैठी अनाज खा रही है और ऊपर झींगर बैठा है। दूसरी तस्वीर में चींटी ने झींगर को भी अनाज खाने को दिया और तीसरी तस्वीर में चींटी और झींगर बारिश में भीगते हुए दिखाए गए हैं।
सफ़ा नंबर इकतीस। मश्क, पढ़िए और समझिए।
नौबत,
हालत,
रहम,
हमदर्दी,
फ़िक्र,
उलझन, सोच,
खुराक,
खाने,
जानिब,
तरफ़, सिमत,
सुख का सांस लेना।
आराम पाना, सुकून पाना।
मश्क के बाईं जानिब एक चींटी खाने का सामान इकट्ठा करती हुई दिखाई गई है।
सोचिए और बताइए। एक, चींटी ने अनाज इकट्ठा करना क्यों शुरू कर दिया था?
दो, सुस्ती और लापरवाही से झींगर को क्या परेशानी हुई?
तीन, चींटी को झींगर पर क्यों रहम आ गया?
चार, वक्त पर काम करना क्यों ज़रूरी है?
असातिज़ा के लिए हिदायात। असातिज़ा बच्चों से कहानी की तस्वीरों पर बातचीत करें। अपनी ज़बान में कहानी को सुनाने का मौका दें।
सफ़हा नंबर बत्तीस। खाली जगहों में मुनासिब लफ्ज चुनकर लिखिए। एक, दोनों एक दूसरे के पड़ोसी खाली जगह थे, था।
दो, झींगर तो अक्सर सोता ही खाली जगह, रहती या रहता।
तीन, झींगर की ये हालत देखकर चींटी को उस पर रहम खाली जगह आ गया, आ गई।
चार, चींटी और झींगर में गहरी दोस्ती खाली जगह, था या थी।
पाँच, चारों जानिब पानी ही पानी नज़र आने खाली जगह लगा, लगी। मिसाल के मुताबिक हिस्सा अल्फ और हिस्सा बे के सही जोड़ मिलाइए। हिस्सा अल्फ,
दोस्ती, गर्मी, इधर, आराम, सुख।
हिस्सा बे, दुख, तकलीफ़, सर्दी, उधर, दुश्मनी।
हिस्सा अल्फ की जानिब एक सूरज, एक आइसक्रीम और एक ठंडे मशरूब की तस्वीर दी गई है। हिस्सा बे की जानिब बर्फीला पहाड़, आग और एक बच्चे की तस्वीर जिसने टोपा और मफलर पहन रखा है।
यहाँ मिसाल के तौर पर दोस्ती को दुश्मनी से मिलाया गया है। सफ़ा नंबर तैंतीस। मिसाल के मुताबिक दिए हुए लफ्जों के आखिर में छोटी ये मिलाकर लफ्ज बनाइए और लिखिए।
मिसाल के तौर पर दोस्त जमा छोटी ये बराबर दोस्ती।
एक, सुख जमा खाली जगह बराबर खाली जगह।
दो, पड़ोस जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। तीन, मौसम जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। चार, नर्म जमा खाली जगह बराबर खाली जगह। पाँच, गर्म जमा खाली जगह बराबर खाली जगह।
दिए हुए अल्फाज को उलटकर मिसाल के मुताबिक नया लफ्ज बनाइए। मिसाल, सर्द बराबर दर्स।
एक, तार बराबर खाली जगह।
दो, खुश बराबर खाली जगह।
तीन, लोग बराबर खाली जगह।
चार, कौन बराबर खाली जगह।
सफ़ा नंबर चौंतीस। चींटी और झींगर की तस्वीरों में रंग भरिए। यहाँ नीचे दो तस्वीरें दी गई हैं, एक झींगर की और दूसरी तस्वीर चींटी की। आपको इन दोनों तस्वीर में रंग भरना है।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा दो की उर्दू की ध्वनि पुस्तक शहनाई भाग दो, वाचन स्वर शिमाइला परवेज और परवेज गौहर। तकनीकी निर्देशन बटी लैंगलिंगडो, ध्वन्यांकन मयंक कुमार, निर्माण सहायक तनु गुप्ता, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.